अब जैसे कि आप जानते ही हो कि 12 सितंबर को आपको iOS 16 का फाइनल स्टेबल वर्जन देखने को मिल जाएगा। अब अगर आपने पब्लिक बीटा इंस्टॉल किया होगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे करके रखा है, तो अगर आपको इस पब्लिक बीटा से शिफ्ट होना है फाइनल स्टेबल वर्जन पे, या फिर आप कह सकते हो उसको Official Version या पब्लिक रिलीज भी कह सकते हो उसको, तो अगर आपको फाइनल Official Version पे शिफ्ट करना है तो कुछ प्रोसेस आपको फॉलो करनी होगी। तो इस वीडियो में आपको पूरी process end to end detail में बताऊंगा, एज वेल एज एक मिथ को भी मैं क्लियर करूंगा इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi. It's time for technology. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो करंट iOS version है मेरा, उसके एंड में एक अल्फाबेट है, that is a, जिसका मतलब ये कि लास्ट बीटा वर्जन है एंड इसके बाद एक आरसी वर्जन भी आ चुका है। तो यहाँ पे हम सॉफ्टवेयर अपडेट में आता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो iOS 16 को डाउनलोड एंड इंस्टॉल करने का ऑप्शन मेरे को मिल रहा है एंड लर्न मोर में आने के बाद आप पूरा डिटेल देख सकते हो कि क्या क्या आपको इस iOS 16 में देखने को मिल रहा है। अब ये जो है वो आरसी वर्जन है, आरसी मतलब रिलीज कैंडिडेट। तो आरसी वर्जन में ज़्यादातर जो बग्स होते हैं वो फिक्स किए जाते हैं जो आपको बीटा में मिलते थे। अब आप मेरे को ये पूछोगे कि क्या RC version final stable version में कुछ फर्क है, तो देखो सॉफ्टवेयर में कोई भी फर्क नहीं है, दोनों ही सेम सॉफ्टवेयर है, लेकिन एक फर्क जरूर है, that is RC version तब कहलाया जाता है जब आपके पास एक बीटा प्रोफाइल हो। सो कहने का मतलब आरसी वर्जन के लिए आपको बीटा प्रोफाइल इंस्टॉल करना पड़ेगा, और जो फाइनल Official stable version है वो ओटीए के जरिए हर किसी को मिलता है जिनके पास कंपैटिबल आईफोन्स है। तो अगर आपने बीटा प्रोफाइल इंस्टॉल नहीं किया है तो डायरेक्टली ओटीए के जरिए आपको एप्पल ये सॉफ्टवेयर पुश कर देगा। लेकिन अगर आप बीटा प्रोफाइल यूज कर रहे हो तो सबसे पहले वो बीटा प्रोफाइल आपको करना पड़ेगा डिलीट। अब अगर आपके आईफोन में ये आरसी वर्जन है या फिर लेटेस्ट जो भी पब्लिक बीटा था वो है, दोनों केसेस में आपको क्या करना है वो आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो सबसे पहले as usual to be on a safer side आपको आपके डेटा का बैकअप ले लेना है। तो एक बार आपने अपने आईफोन का बैकअप ले लिया होगा, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पे जाना है। अब नेक्स्ट स्टेप में बेसिकली हम बीटा प्रोफाइल को डिलीट करेंगे, लेकिन ये बीटा प्रोफाइल को डिलीट करने से पहले एक चीज आपको मैं क्लियर कर देना चाह रहा हूं, और वो ये कि एक बार आपने बीटा प्रोफाइल डिलीट कर दिया उसके बाद आपको बीटा का कोई भी नया अपडेट नहीं मिलेगा। एंड नेक्स्ट टाइम जब भी एप्पल एक स्टेबल रिलीज आपको देगा तो आप सॉफ्टवेयर अपडेट में जाके यहां से आके इंस्टॉल कर पाओगे। लेकिन जब तक आपको Official Version देखने को नहीं मिलता है तब तक आपका जो भी प्रीवियस बीटा था वो आपके फ़ोन में तो रहेगा ही रहेगा। तो जो भी करंट बीटा वर्जन आप इंस्टॉल करके बैठे हो अपने आईफोन में वो आपका डिलीट नहीं होगा, आपका सिर्फ प्रोफाइल डिलीट होगा। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि प्रोफाइल डेटा डिलीट करने से मेरा पूरा iOS 16 चला जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। जो भी लास्ट iOS 16 का अपडेट होगा आपके फ़ोन में वो रहेगा जब तक आप सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं करते हो। तो अब सिंस ये मिथ क्लियर हो चुका है, अब हम आएंगे हमारे सेटिंग्स में। सेटिंग्स में हम आएंगे जनरल में। जनरल में यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा VPN and device management.
यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हो iOS 16 का यहाँ पे मेरे को एक प्रोफाइल देखने को मिल रहा है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरे को ऑप्शन मिलेगा रिमूव प्रोफाइल का। तो मेरे को इतना ही करना है कि सबसे पहले रिमूव प्रोफाइल कर देना है। यहाँ पे आपका जो भी पासकोड है वो एंटर कर देना है। मैं आपको पूरा प्रोसेस करके दिखा रहा हूँ सो that आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। तो यहाँ पे मैंने पासकोड डाल दिया, उसके बाद मेरे को रिमूव का ऑप्शन आ जा रहा है, इसको मैं रिमूव भी कर लेता हूँ। एंड उसके बाद मेरे को यहाँ पे रीस्टार्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। इस आईफोन को रीस्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले। एक बार आपका रीस्टार्ट प्रोसेस शुरू हो जाएगा, यहाँ पे आपको एप्पल लोगो देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा फोन रीस्टार्ट हो चुका है। अब पासवर्ड डाल के जैसे इस आईफोन को मैं ओपन करूंगा, सबसे पहले सेटिंग्स में आपको मैं दिखा देना चाह रहा हूँ। जनरल में आते हैं हम, अबाउट में आते हैं, यहाँ पे iOS version पे आते हैं। आप देख सकते हो अभी भी iOS 16 ही दिख रहा है। तो अगर आप ये डर रहे थे कि ये डिलीट करने के बाद मेरा iOS 16 completely हट जाएगा, मैं iOS 15 पे आ जाऊंगा, मेरा बैकअप चला जाएगा, मेरा पूरा डेटा चला जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। जैसे आप प्रोफाइल डिलीट करोगे, जो भी लास्ट Version है वो आपको देखने को मिल जाएगा। सिर्फ आपने उस पर्टिकुलर प्रोफाइल को डिलीट किया है। अब अगर आपको कोई भी डाउट है तो वापस मैं आपको दिखा देता हूँ। iOS version आप देख सकते हो, पुराना वाला जो मेरे फोन में था वो सेम आपको यहाँ पे दिख रहा है। एंड जनरल में आने के बाद आप यहाँ पे वीपीएन में आते हो तो वो बीटा प्रोफाइल ऑलरेडी डिलीट हो चुका है। अब आपको आना है सॉफ्टवेयर अपडेट में, एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं iOS 16 and iOS is up to date. अब आपको और कुछ भी नहीं करना है, बस आपको वेट करना है फाइनल stable version का। तो एक बार एप्पल आपको stable version दे देता है, आपको यहाँ पे आके उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर देना है। अब जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, दो ऑप्शंस है। ऑप्शन नंबर वन, अगर आपने ऑलरेडी RC Version इंस्टॉल कर लिया होगा तो फिर आपको यहाँ पे कोई भी सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया RC Version ही फाइनल stable version है। फर्क इतना ही है उसके पब्लिक बीटा प्रोफाइल का। सो, अगर आपने RC Version ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिया होगा, उसके बाद ये पूरा प्रोसेस फॉलो किया होगा, तो यहाँ पे आपको कोई भी सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन आगे जाके जब भी 16.1 या फिर कोई और अपडेट आता है, सब्सिक्वेंट जो अपडेट्स होंगे वो आप यहाँ से आके डायरेक्टली कर सकते हो। अब सेकंड ऑप्शन मेरे जैसा, अगर आपने RC Version इंस्टॉल नहीं किया था, आप लास्ट पब्लिक बीटा पे ही चल रहे थे जब आपने पूरा प्रोसेस फॉलो किया, तो इन that case जो भी official stable version एप्पल आपको पुश करेगा वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे ही आपको फाइनल Official Version देखने को मिलता है, यहाँ पे आके आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है। अब आपके पास दोनों ही ऑप्शंस है, या तो आप RC Version इंस्टॉल करके ये प्रोफाइल डिलीट कर सकते हो एंड नेक्स्ट अपडेट का वेट कर सकते हो, that is 16.1 या फिर जो भी नेक्स्ट अपडेट होगा। या फिर सेकंड ऑप्शन ये है कि आप पब्लिक बीटा पे ही रहो, ये प्रोफाइल को डिलीट कर दो एंड फिर फाइनल जब आपको एप्पल देता है stable version, वो यहाँ से आके आप उसको इंस्टॉल कर दीजिए। सो दोनों ही Processes करेक्ट है, दोनों में कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं है, आप बिंदास आके पूरा प्रोसेस फॉलो कर सकते हो। लेकिन उसके पहले वीडियो को लाइक कर दिए, शेयर कर दिए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।